Hello what's up guys, my name is Binod Bahadur Thapa and today in this video we will see events in ReactJS in Hindi. तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। बताना चाहूंगा गाइस आज मेरा थर्टी थर्ड वीडियो होने जा रहा है on React JS tutorial in Hindi in 2020 के ऊपर एंड इस प्लेलिस्ट का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन में आपको प्रोवाइड करा दूंगा। ऑलराइट गाइस, तो आज का वीडियो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि अभी तक हमने बहुत सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को कवर कर चुका है you know and आज का भी one of the important topics है रिएक्ट में, दैट इज योर इवेंट्स। तो क्या होता है इवेंट्स, हमने बहुत समझा है, पढ़ा है यू नो हर एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस में इवेंट्स होता ही होता है, चाहे वो माउस को क्लिक करना हो, होवर करना हो, माउस इन माउस आउट, मतलब बहुत सारे टाइप्स के रहते हैं, राइट। तो गाइस आज हम क्या देखने वाले हैं इस एग्जांपल पे, देखिए मैंने पेज को किया लोड, यू नो ये मेरा सिंपल सा एक रिएक्ट ऐप है, आप देख सकते हो सिंपली ये वेबसाइट बोल रहा है कि क्लिक मी, ऑलराइट ठीक है, इसको मैं एक बार क्लिक करता हूँ एंड बूम गाइस आप देख सकते हो आउच, मतलब इस तरीके से हमने इसका देखो क्या हो रहा है यहाँ पे, एक बटन क्लिक पे मैंने गाइस इसके टेक्स्ट चेंज किए, एक इमोजी ऐड कर दिए and then background colour change हो गया मेन। अब फिर से एक बार क्लिक करूंगा कुछ नहीं होगा, लेकिन अगर मैं इसको करता हूँ डबल क्लिक, बूम, आप देख सकते हो वापस अयो एंड देन वापस से बैक टू नॉर्मल, मतलब जो भी आप कलर देना चाहो दे सकते हो। सो गाइस आज हम हमारे इस यू नो डेमो प्रोजेक्ट पे यही देखेंगे कि किस तरीके से इवेंट्स की मदद से एक सिंपल सा हम <laughs> यू नो विथ यूआई आप कह सकते हो सिंपल सा एक बेसिक प्रोजेक्ट जहां पे एक क्लिक करने पे text and background colour change and double click करने पे वापस back to normal background and again text and then emoji change. तो गाइस इसको हम कैसे कर सकते हैं वो आज हम इस वीडियो में देखेंगे। एंड बताना चाहूंगा अभी तक अगर आपने मेरे चैनल थापा टेक्निकल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज गाइस सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बिकॉज मैं डेली ऐसे ऑसम वीडियोस क्रिएट करता रहता हूँ, मैं बिल्कुल नहीं चाहता कि आप उसको मिस कीजिएगा। एंड इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो जरूर कीजिएगा और इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिए, बहुत मजा आने वाला है। ऑलराइट गाइस, तो आप देख सकते हो मैं अपने वीएस कोड एडिटर पे आ चुका हूँ एंड ये कल का कोड है जहां मैंने आपको बताया था कि आप किस तरीके से डिजिटल क्लॉक क्रिएट कर सकते हो, हमारा जो मिनी प्रोजेक्ट था। तो गाइस इन सबको मैं कंप्लीटली डिलीट कर देता हूं। तो गाइस हम एकदम स्क्रैच करने वाले हैं हमेशा की तरह। सो मैं यहाँ पे लिखता हूं इंपोर्ट, क्या करना है गाइस, हमें रिएक्ट फ्रॉम कहां से, फ्रॉम हमें करना है उसको रिएक्ट मॉड्यूल से। परफेक्ट, इसको मैं जूम कर देता हूं ताकि आप लोगों को दिखाई दे परफेक्टली। ऑलराइट, अभी एकदम हमें लाइट दिखाई दे रही है बिकॉज अभी तक हमने इसका यूज किया नहीं है, राइट। तो app डॉट जे एस एक्स हमारा एक कंपोनेंट है एंड मैं बताना चाहूंगा इंडेक्स पे अभी जो इवेंट्स दिखाई दे रहा है गाइस, इसको मैं हटाना चाहूंगा क्योंकि मैंने इवेंट्स वाला फाइल ऐड कर रखा था ताकि आपको वो मैं दिखा सकूं। अभी यहाँ पे मैं चलता हूं और मैं लिख देता हूं इस तरीके से ऐप, क्योंकि अभी मैं किस पे काम कर रहा हूं, ऐप डॉट जे एस एक्स वाले कंपोनेंट पे। ऑलराइट, तो बहुत बातें हो गई है। अभी मैं यहाँ पे चलता हूँ, सिंपली मैं क्या करता हूँ गाइस, हमारा कंपोनेंट रेडी करता हूँ, that is app, you know fat arrow function use कर रहा हूँ। तो इस तरीके से मैं लिखता हूँ यहाँ पे space and then this is it perfect. Now जब भी आप मल्टीपल एलिमेंट्स को लिखना चाहोगे तो उसके लिए हमें Return कीवर्ड लिखना पड़ता है, राइट। तो Return इस तरीके से गाइस पैरेंथेसिस एंड यहाँ पे मैं सिंटैक्टिक शुगर फॉर्म दे देता हूँ जो कि है हमारा रिएक्ट फ्रेगमेंट का। परफेक्ट। एंड लास्ट में जब भी आप कोई कंपोनेंट क्रिएट करते हो guys you have to export ताकि दूसरे कंपोनेंट उसको कॉल या इंपोर्ट करके यूज कर सके। एंड डिफॉल्ट दे दीजिए बिकॉज अभी सिर्फ एक ही हमारे पास and that is our app. Perfect.
तो गाइस हमारा ये एकदम स्क्रैच से बन के रेडी। तो हमने वहां पे देखा था वी हैव अ बटन, हमारे पास एक बटन है, ठीक है। तो गाइस मैं बताना चाहूंगा मैंने ऑलरेडी सीएसएस पहले से ही अप्लाई कर रखा है। सो मैं यहाँ पे चलता हूँ, मैं यहाँ पे लिखता हूँ बटन, एक डिव लिया बेसिकली मैंने, यहाँ पे दूसरा एक बटन लिख रहा हूँ सिंपल। इस बटन पे मैंने सबसे पहले क्या लिखा था guys, click me and believe me. ये बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है क्योंकि अभी तक अगर आपने ये रिएक्ट हुक्स नहीं देखे ना गाइस, इसको जरूर देखिए, क्योंकि अब जितने भी वीडियोस होंगे वो सब हुक्स पे डिपेंड होगा, क्योंकि हमें स्टेट चेंज करना है। एक बटन क्लिक करने पे दूसरा बैकग्राउंड कलर चेंज हो रहा है, मतलब उसका स्टेट चेंज हो रहा है, एंड वो विदाउट हुक्स पॉसिबल नहीं है, तो आपको ये हुक्स देखना ही पड़ेगा, ठीक है। तो सिंपली मैंने आ, क्लिक में लिख दिया एंड लेट्स से गाइस कैसा दिख रहा है हमारे यहाँ पे, एंड आप देख सकते हो कि गाइस परफेक्ट, देखो क्लिक मी। अब आप बोलोगे यार मैंने तो खाली एक डीप एंड देन एक बटन लिया, वो इस तरीके से कैसे दिखाई दे रहा है। तो गाइस मैं आपको बताना चाहूंगा ये जो इस तरीके से दिखाई दे रहा है वो दिखाई दे रहा है because of index dot C S S. And आप देख सकते हो कि index dot C S S जो मेरा फाइल है उसको मैंने ऑलरेडी index dot J S S जहां पे मैंने ऐप कंपोनेंट को इंपोर्ट किया हुआ है वहां पे मैंने उसको भी इंपोर्ट कर रखा है, ठीक है। एंड index dot C S S पे मैंने सिंपली डिव, जो कि मैंने आपके सामने जस्ट एक डिव लिया, उसको ऑलरेडी मैंने कुछ स्टाइल दे रखा है। आप चाहते हो इसका अभी के अभी यू नो पॉज कर सकते हो वीडियो को, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, नहीं तो मोबाइल से पिक क्लिक कर लीजिए कि डीप का टोटल ये जो सीएसएस पार्ट है क्या होने वाला है। एंड देन एच वन, हालांकि एच वन मैंने कहीं पे यूज किया नहीं है, फिर भी इसको रहने दीजिए। एंड लास्ट में वी हैव अ बटन, ये जो आपको दिखाई दे रहा है just because of this CSS का पार्ट हमें वो कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा है। एंड आई होप आपने इसका भी इमेज ले लिया होगा। ऑलराइट गाइस, तो अब हमारा सबसे पहला काम ये है कि किस तरीके से अगर इस पे मैं करूँ क्लिक, you know कैसे मैं इस पे करूँ क्लिक तो इसका you know background colour change हो जाए। तो उसके लिए हम क्या कर सकते हैं, देखिए ऐप पे मैं चलता हूँ। तो आपको एक चीज याद रखना कि गाइस जब भी आप इवेंट्स पे काम करोगे इन रिएक्ट जेएस तो आपको तो गाइस आपको कैमल केस कन्वेंशन का अप्लाई करना पड़ेगा। कैसे होता है कैमल केस, देखिए अगर हम नॉर्मल लिखते थे पहले, अगर मैं आपको लेके चलूँ यू नो सिंपली मैं लिख दूं ऑन क्लिक जावास्क्रिप्ट, अगर मैं सिंपली ऑन क्लिक जावास्क्रिप्ट लिखता हूं तो गाइस आप देखोगे कि अगर हम डब्ल्यू थ्री स्कूल पे चलते हैं एंड यहाँ पे आप देख सकते हो क्या लिखा है ये on click my function. And आप एक चीज नोटिस करो यहाँ पे ये पैरेंथेसिस भी दे रखा है, तो बेसिकली फंक्शन को कॉल किया जा रहा है इस जगह पे, राइट। एंड ऑन क्लिक आप देख सकते हो किस तरीके से दिखाई दे रहा है। लेकिन जब हम इसको रिएक्ट में लिखेंगे ना, कैमल केस मतलब क्या, पहला जो वर्ड है नॉर्मल, बट जो सेकंड वर्ड स्टार्ट होगा दैट मस्ट बी कैपिटल, मतलब उसका जो फर्स्ट लेटर होगा दैट मस्ट बी कैपिटल। तो कैसे ऑन, ये जो मेरा क्लिक है, देखो कैसे आप देख सकते हो ऑटोमेटिक मुझे सजेशन भी आ रहा है, बोल रहा है नहीं भाई जो सी होगा that must be your capital, so C L I C K, this is it equal to and. अब यहाँ पे मैं जो लिखने जा रहा हूँ बेसिकली जावास्क्रिप्ट का एक फंक्शन का नाम है, एंड जब भी हम जेएसएक्स के अंदर जावास्क्रिप्ट का कुछ भी पार्ट लिखते हैं या कुछ भी कोड लिखना है, हमें कर्ली ब्रेसेस के अंदर लिखना है।
एंड आप देख सकते हो कि नॉर्मल इन जावास्क्रिप्ट हम जब फंक्शन का नाम पास करते हैं तो उसके साथ पैरेंथेसिस भी देते हैं, बट यहाँ पे हमें नहीं देना है। सो देखिए गाइस, मैं सिंपल लिखता हूँ बी जी एंड यहाँ पे भी मैं कैमल केस कन्वेंशन मान लेता हूँ। हालांकि जरूरी नहीं कि इधर कैमल केस ही देना, बट ठीक है मैं बस ऐसे ही दे रहा हूँ, बी जी चेंज लिख देता हूँ मैं सिंपल इस तरीके से। कंट्रोल एस सेव करता हूँ गाइस। तो गाइस अब सिंपली जो भी इस बटन पे करेगा क्लिक, ये फंक्शन को कॉल होगा। एंड गाइस आपको यहाँ पे इस तरीके से पैरेंथेसिस नहीं देना है, ठीक है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। अभी इसको मैं कॉल करता हूँ, आई मीन इसको अब मैं डिफाइन करता हूँ कहाँ पे गाइस, ठीक इसके अंदर Return के ऊपर मैं चलता हूँ। यहाँ पे let's say guys const and again मैं फैट एरो फंक्शन यूज कर रहा हूँ, बीजी चेंज लिखता हूँ, perfect equal to as it is and let's see कि ये काम कर रहा है या नहीं। सो कंसोल डॉट लॉग इस तरीके से मैं लिखता हूँ यहाँ पे, ठीक है। एक सेकेंड, आप देख सकते हो गाइस कुछ तो सी ओ स्पेलिंग रॉन्ग हुआ है यहाँ पे, परफेक्ट, ऑल राइट। देखो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, जब भी इस पे हो आ, मतलब जब भी मैं उस पे करूँ क्लिक तो कंसोल पे मुझे क्लिक्ड मैसेज दिख जाना चाहिए। एंड अगर मुझे ये क्लिक मैसेज दिखता है इट मीन्स कि हाँ भाई ये काम कर रहा है। तो गाइस मुझे कुछ करने की जरूरत नहीं, मुझे यहाँ पे चलना है, मैं इसको इंस्पेक्ट करता हूँ। एंड ऑलराइट गाइस, तो आप देख सकते हो मैंने इंस्पेक्ट ओपन करके कंसोल को ओपन कर दिया, थोड़ा सा जूम आउट कर देता हूँ मैं यहाँ पे। ऑलराइट, अब इम्तिहान की घड़ी आ चुकी है। So three two one and boom guys, आप देख सकते हो क्लिक दिखाई दे रहा है, क्लिक मतलब अब मैं जितनी भी बार क्लिक कर रहा हूँ ना, एटलीस्ट मेरा वो फंक्शन को कॉल जा रहा है एंड वो इंप्लीमेंट भी हो रहा है, क्लिक मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है, परफेक्ट। ऑलराइट, तो अब मैं यहाँ पे ऐसा क्या करूँ you know जिससे मैं इस डिव का बैकग्राउंड कलर चेंज कर सकूं। तो अगर मुझे इसका बैकग्राउंड कलर चेंज करना होता है गाइस, आपको मालूम है कि हमें इनलाइन सीएसएस अब मुझे देना ही पड़ेगा। You know जावास्क्रिप्ट में हम क्या करते थे, आईडी या क्लास देके सिंपली चेंज कर सकते थे, बट यहाँ पे मैं आपको सिंपल बताता हूँ, सिंपली आप स्टाइल लिख दीजिए। पहली बात तो ये कि अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ एंड मैंने आपको बताया कि इनलाइन सीएसएस या नॉर्मल एक्सटर्नल या इंटरनल सीएसएस आप रिएक्ट पे किस तरीके से यूज कर सकते हो, उसके ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया है, अभी तक नहीं देखा तो जरूर देखिएगा। तो देखो बेसिकली जावास्क्रिप्ट का कोड लिखना हो तो कर्ली ब्रेसेस, लेकिन सीएसएस अगर इनलाइन यूज करना तो उसको हम एज अ ऑब्जेक्ट मानते हैं, तो उसको भी ऐड करने के लिए एक और कर्ली ब्रेसेस बेसिकली, ठीक है, ऑब्जेक्ट का ये पार्ट है उसके लिए ये। सो मैं लिख देता हूँ guys background and believe me guys यहाँ पे भी आपको कैमल केस यूज करना पड़ेगा। देखो कैसे, background and then C capital, क्योंकि वो एक अलग सा वर्ड हो गया ना, तो बैकग्राउंड एंड देन कॉलर में गाइस मैं यहाँ पे लेट से दे देता हूँ फिलहाल अभी के लिए रेड। तो आप नोटिस करो, कंट्रोल एस सेव करता हूँ एंड द मोमेंट मैंने सेव किया गाइस इसका बैकग्राउंड कलर चेंज हो गया, मतलब मेरा ये काम एकदम परफेक्टली कर रहा है। तो अब इससे गाइस हमें एक हिंट, एक आइडिया आ चुका है, क्यों ना मैं अगर इस बटन को करूँ क्लिक एंड किसी तरीके से, बस मैं किसी तरीके से इस रेड के बदले जो मेरा एक्चुअल कलर है या जो मुझे कलर चाहिए उसको मैं अगर पास आउट कर दूं तो मेरा काम तो हो गया, समझ रहे हो। क्योंकि मुझे खाली किसी तरीके से रेड के बदले क्यों ना अगर मैंने इस बटन को किया क्लिक और ये रेड के बदले वापस पर्पल हो जाए, कंट्रोल एस सेव करता हूँ तो गाइस वो वापस इस तरीके से हो जाएगा वो, तो वही मुझे चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पे क्या हो रहा है कि हम इस वैल्यू, ये जो हमारा बैकग्राउंड कलर प्रॉपर्टी है सीएसएस का, हमें इसकी वैल्यू को चेंज करना है, हमें इसका स्टेट चेंज करना है। And whenever it comes to state guys, आपको फंक्शनल कंपोनेंट में हुक्स यूज करना ही पड़ता है, ठीक है। तो सिंपल वही है। एंड मैंने पिछले तीन वीडियो से गाइस हुक्स पे ही पूरा फोकस किया, हुक्स के बारे में बताया, देन हमने हुक्स का एक चैलेंज किया, देन हुक्स पे एक मिनी प्रोजेक्ट भी मैंने आपको करके दिखाया ताकि आप हुक्स को मास्टर ही कर लो, मास्टर नहीं एटलीस्ट इतना कि बेसिक से थोड़ा ऊपर, यू नो। तो अभी वही यहाँ पे यूज होने वाला है। तो देखो सिंपल है, जब भी हम यूज स्टेट का यूज करते हैं, आई मीन जब भी हुक की बात आए तो यूज स्टेट आपको लिखना है, जिसमें होगा आपका initial value, right, and then equal to आपको देना है। ये बेसिकली क्या करता है guys, it returns an array of two items, and उसको हम guys as a array destructuring mention कर रहे होते हैं। यहाँ पे लेट से गाइस मैं लिख देता हूँ एकदम सिंपल नाम, लेट से बीजी लिख देता हूँ खाली simple, and then set BG लिख देता हूँ यहाँ पे, ठीक है। मतलब ये आपका करंट डेटा होल्ड कर रहा होगा, ये आपका एक फंक्शन है जो कि अपडेटेड डेटा को होल्ड कर रहा होगा, एंड इसको डिफाइन मैंने इस तरीके से कर दिया। बेसिकली ये जो पार्ट है इसको हम बोलते हैं एरे डिस्ट्रक्चरिंग, मैंने आपको वीडियो बताया हुआ है। एंड अगर मैं आपको लेके चलता हूँ अपने प्लेलिस्ट पे तो गाइस मैंने शायद यहाँ पे उसको ऐड भी किया हुआ, एंड आप यहाँ पे देख सकते हो एरे डिस्ट्रक्चरिंग को मैंने प्लेलिस्ट पे भी ऐड किया हुआ है। एंड गाइस आप में से बहुत लोग बोलते हो कि एक ही वीडियो बार बार रिपीट हो रहा है। गाइस ये मुझे भी आइडिया नहीं कि क्यों ऐसा हो रहा है। देखो आप देख सकते हो मैं जब भी मौका मिलता है मैं इसको डिलीट कर देता हूँ, लेकिन फिर भी वो रिपीट हो जाता है, तो प्लीज उसके लिए माफी है। तो देखो इतना हमारा काम हो चुका है। अब भी यहाँ पे गाइस मुझे क्या चाहिए, इसको मैं फिलहाल के लिए uncomment I mean comment out कर देता हूँ। यहाँ पे मैं चलता हूँ सिंपली कॉन्स्ट, यू नो मुझे वो पर्पल कलर चाहिए, तो मैं एक वेरिएबल क्रिएट कर लेता हूँ पर्पल, एंड यहाँ पे वो एक्चुअल में जो उसका हेक्सा वैल्यू है जो मुझे कलर चाहिए उसको मैं पास आउट कर रहा हूँ, eight E double four A D, double four A D मैंने पास आउट कर दिया। अब यूज स्टेट में ना मैं इस पर्पल जो वेरिएबल है इसको कॉपी कर रहा हूँ, एंड देन यहाँ पे मैं इसको कर देता हूँ पास, परफेक्ट। नाउ यहाँ पे जो भी वैल्यू होगा स्टेट वेरिएबल में, यू नो आई मीन हमारे इस यूज स्टेट में हम जो भी वेरिएबल पास करेंगे या जो भी वैल्यू पास करेंगे वो डायरेक्टली इसको ऐड हो जाता है, आई मीन बीजी उसको फेच कर लेगा। तो नाउ अब बीजी का जो करंट डेटा है ना वो है आपका पर्पल, तो जहां जहां मैं बीजी यूज करूंगा वहां पे मुझे पर्पल कलर मिल जाएगा। तो ठीक है, यहाँ पे इंस्टेड ऑफ पर्पल मैं बीजी लिख देता हूँ, ये जो बीजी है मैंने यहाँ पे पास आउट कर दिया। कंट्रोल एस सेव करता हूँ गाइस, यहाँ पे मैं लेके चलता हूँ, आप देख सकते हो React hooks use state is called in function B, okay okay guys. तो सिंपली गाइस ये जो पार्ट दिख, दिखाई दे रहा है यूज स्टेट, कभी भी आप यूज करते हो ना उसको फंक्शनल कंपोनेंट में ही यूज करना है, ना कि ये फंक्शन के अंदर। आई मीन फंक्शनल कंपोनेंट आपका ये है, ये तो हम सिंपली एक इवेंट को कॉल कर रहे हैं ना, तो ये बोल रहा है कि एकदम टॉप पे इसको फंक्शनल कंपोनेंट में ही यूज करो। कंट्रोल एस सेव करता हूँ। अब ये जो कांस्टेंट पर्पल है इसको भी मैं यहाँ से हटाता हूँ, ठीक है, डायरेक्टली यहाँ पे पास आउट कर देता हूँ, परफेक्ट। तो अब मैं अगर एज इट इज छोड़ दूं इसको तो आप देखोगे गाइस एकदम परफेक्टली ये काम कर रहा है, एंड हमारा बैकग्राउंड कलर वो आ चुका है जो मुझे एग्जैक्टली चाहिए था। And instead of this colour you know अगर मैं यहाँ पे लिख देता था सपोज येलो, ठीक है, पर्पल के बदले मैंने येलो कलर दे दिया, येलो कलर यहाँ पास आउट हो गया एंड इंस्टेड ऑफ बीजी अब उसकी वैल्यू है येलो। तो कंट्रोल एस सेव करता हूँ, यहाँ पे चलता हूँ तो गाइस आप देखोगे मुझे बैकग्राउंड में येलो कलर दिखाई दे रहा है परफेक्टली। तो अभी मैं बैक टू नॉर्मल चलता हूँ, जो मेरा एग्जैक्ट कलर है वो मुझे मिल चुका है, ठीक है। सो एटलीस्ट गाइस मैंने किसी तरीके से इसको डायनेमिकली ऐड तो कर दिया, अब मेरा हार्ड कोड कुछ नहीं हो रहा है। अब बस मुझे ये चाहिए कि जब मैं इस बटन को करूँ क्लिक तो इसमें मैं ऐसा क्या कोड लिखूं कि गाइस इसकी जो बैकग्राउंड का कलर है उसको मैं अपडेट कर सकूं, इसका स्टेट की जो वैल्यू है उसको मैं चेंज कर सकूं। तो कैसे होगा, बहुत सिंपल है। इसमें जो भी वैल्यू मैं पास करता हूँ गाइस इसके लिए वो करंट डेटा होता है। एंड द मोमेंट अगर मैं इस फंक्शन की वैल्यू चेंज कर दूं ना, इसमें जो डेटा की वैल्यू को चेंज कर दूं तो वो इसका देन करंट डेटा बन जाता है। तो सिंपल है, मैं सेट बीजी पे चलता हूं। तो उससे पहले गाइस मुझे क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे एक न्यू कलर क्रिएट करना पड़ेगा, दैट इज लेट बीजी लिख देता हूं मैं, ठीक है, न्यू बीजी लिख देता हूं, ऑल राइट परफेक्ट। एंड यहाँ पे कलर पास आउट करना चाहूंगा, दैट इज गाइस इसका हैशटैग होगा three double four nine five E, three double four nine five E, ठीक है। इस तरीके से मैंने पास आउट कर लिया, control S save and then ये जो मेरा सेट बीजी है आप देख सकते हो सेट बीजी, एंड इसके पैरेंथेसिस में अब मैं जो भी वैल्यू पास आउट करूंगा ना वो इसके लिए करंट डेटा हो जाएगा, क्योंकि ये तो हमारा अपडेटेड वैल्यू है। एंड गाइस अगर आपको थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा है कि इनिशियल डेटा क्या है, ये करंट डेटा क्या हो रहा है, ये देन अपडेटेड डेटा क्यों मैं बार बार बोल रहा हूँ, तो प्लीज ये हुक्स एक बार जरूर देखिए, आपका सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। देन आपको पता चल रहा होगा कि बहुत सिंपल है एक्चुअल में ये। तो इस न्यू बीजी को मैंने किया कॉपी, यहाँ पे पास आउट कर दिया, all right this is it guys. हमारा एक काम तो हो गया कि सिंगल क्लिक पे बैकग्राउंड को चेंज करना, क्योंकि यहाँ पे एक बटन है, इस पे जब मैं क्लिक करूंगा तो ये बीजी चेंज नाम का जो फंक्शन है उसको कॉल किया, यहाँ पे कॉल किया उसको, हमने यहाँ पे उसको डिफाइन कर रखा है। एंड द मोमेंट जब वो इस फंक्शन के अंदर एंटर करेगा तो सबसे पहले हमने एक न्यू वेरिएबल क्रिएट कर दिया, ठीक, इसके स्कोप के लिए, एंड देन उसी में ही मैंने इस सेट बीजी को एक्सेस करके उसमें मैंने एक न्यू वैल्यू पास कर दी कि जो कि अब मेरा ये जो बीजी है उसके लिए एक करंट डेटा कहलाएगा। तो ठीक है, तो इसमें जो भी वैल्यू पास आउट करता हूँ ना तो वो बीजी को चला जाता है। तो अब बीजी का करंट वैल्यू जो है वो चेंज होके ये वाला कलर में चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो कंट्रोल एस सेव करता हूँ गाइस, अभी कुछ नहीं हो रहा, लेकिन दी मोमेंट में हिट करता हूँ एंड बूम, आपने देखा आपका बैकग्राउंड कलर चेंज हो गया। एंड नाउ सेम वही अगर क्लिक करने पे मुझे अगर इसका you know font I mean जो टेक्स्ट मैंने लिखा वो भी चेंज करना होता तो मैं क्या करता, सोचो गाइस क्या करता मैं, परफेक्ट एकदम। ये जो क्लिक में मैंने यहाँ पे लिखा है ना, एक क्लिक मी के बदले गाइस मैं यहाँ पे क्या लिखता था, सिंपली इसको मैं नाम चेंज करके एक नेम कर देता हूँ, ठीक है। कंट्रोल एस सेव किया गाइस, मैंने नेम किया यहाँ पे। अभी मैं क्या करता हूँ, उस नेम को पहले तो मुझे डिफाइन करना पड़ेगा, कुछ भी एक नाम देना पड़ेगा, ठीक है। अब आपके माइंड में आ रहा है कि अब नेम को हम कैसे चेंज कर सकते हैं। देखो गाइस अगेन बहुत सिंपल है। तो अभी सिंपली गाइस क्या करता हूँ, मैं वापस से एक और you know use state use करने जा रहा हूँ। तो यहाँ पे एरे डिस्ट्रक्चरिंग में मैं नेम, अब आपको पता चल गया होगा ये जो नेम है बेसिकली वो यहाँ से आ रहा है। एंड देन मैं यहाँ पे लिख देता हूँ गाइस सेट, एंड देन यहाँ पे इस तरीके से लिख देता हूँ नेम, एंड नेम का ये इस तरीके से कैपिटल लिखो perfect, equal to use state. And एक चीज नोटिस करना गाइस, द मोमेंट मैंने जब ये यूज स्टेट यूज किया था ना, यहाँ पे हमें उसको इंपोर्ट भी करना पड़ता है, ये आपको याद रखना है। मेरा तो ऑटोमेटिक हो जाता है इसलिए मैंने आपको दिखाया नहीं था, लेकिन ये आपको इंपोर्ट करना पड़ता है। अब मैं यहाँ पे चलता हूँ। अब यूज स्टेट में जो भी मैं लिखता हूँ वो हमारा होता है इनिशियल वैल्यू, और वही इनिशियल वैल्यू इस डेटा जो है उसके लिए उसका वो करंट डेटा कहलाता है। तो ये जो नेम है मैं यहाँ पे पास आउट कर रहा हूँ, तो मुझे यहाँ पे करंट डेटा क्या चाहिए था, मुझे तो यही चाहिए ना, click me, control S save guys, and अब आप देखोगे बूम वापस क्लिक मी। अब सिंपल है, मेरे लिए एक और स्टेट बन के रेडी है। अब मैं किसी तरीके से सेट नेम को करता हूँ कॉपी, यहाँ पे मैं चलता हूँ, सेट नेम लिखा, मैं चाहे तो डायरेक्टली यहाँ पे कुछ भी वैल्यू दे सकता हूँ। जैसे मैंने क्या लिख रखा था वहाँ पे गाइस, जब भी इसको चेंज होता तो मैंने लिखा था आउच, इस तरीके से कंट्रोल एस सेव करता हूँ तो आप देखोगे एज इट इज है, लेकिन द मोमेंट मैं क्लिक करता आउच, कितना सिंपल है। एंड इमोजी क्या तो गाइस बहुत ईजी है। And I don't know guys वो क्या था, वो आई थिंक सॉक था कि कुछ तो भी था। uh, वाव में चलता हूँ तो क्या दिखता है, लेट्स सी। हाँ गाइस अब वो इमोजी का मुझे नाम याद नहीं आ रहा है, लेकिन क्या कर सकते हैं अभी वुल्फ रख देते आउच में <laughs> कुछ भी रख सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं। अब अगर अब मैं क्लिक करता हूँ बूम गाइस, आप देख सकते हो वो हमें दिखाई दे रहा है परफेक्टली, ठीक है। अब गाइस इतना तो हमने कर लिया, अब सिंपल डबल क्लिक पे हमें करना है क्योंकि हमने इवेंट देख रहे हैं, ठीक है, हमने ऑन क्लिक देख लिया। नाउ डबल क्लिक भी मैं आपको वापस लेके चलता हूँ यहाँ पे, एंड अगर मैं आपको दिखाऊं तो यहाँ पे डबल क्लिक है या नहीं, ठीक है, तो वापस वही करते हैं हम, ऑन डबल क्लिक मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है, यहाँ पे ऑन डीबी क्लिक जावास्क्रिप्ट। तो आप अगर देखोगे तो यहाँ पे ऑन डबल क्लिक भी, मतलब ऐसे बहुत सारे इवेंट्स है गाइस जो हम बहुत इजीली देख सकते हैं, मतलब हर एक अपने अपने की का अलग है, माउस का अलग है। तो ऑन डबल क्लिक अब मैं ये इसलिए दिखा रहा हूँ क्योंकि अगर आप ध्यान से देखोगे इसमें मुझे बताओ, ये आपके लिए टास्क है कि अब आप इसको किस तरीके से लिखोगे, क्योंकि as per rule you know React में हम डायरेक्टली नहीं लिख सकते, ये हमें कैमल केस कन्वेंशन करना है। तो इसमें ऑन है, देन डीबीबी है, देन एल है, देन क्लिक है। तो अब मुझे बताओ कि आप इस इवेंट को अगर कॉल करना है, you know forget about the definition, सिर्फ अगर आपको इसको लिखना है यहाँ पे, जैसे मैंने ऑन क्लिक लिखा है, वैसे अगर मुझे सिर्फ ऑन डीबी क्लिक लिखना हो तो मैं किस तरीके से लिखूंगा। गाइस अब भी आप इस वीडियो को करो पॉज एंड सोचो कि आप डी को कैपिटल करोगे या सी को कैपिटल करोगे या बी को कैपिटल, मतलब कैसे लिखोगे, ठीक है। And all right guys, I hope आपने सोच लिया होगा। तो गाइस ये भी बहुत सिंपल, देखो ऑन मतलब एक word and then D B, ठीक है, वो गाइस है ही नहीं बेसिकली <laughs> यू नो, तो आपको लिखना पड़ेगा ऑन डबल क्लिक इस तरीके से, on double you know double का D capital and then click का C capital, this is it. And अब मुझे यहाँ पे क्या करना है, again equal to and then curly braces लिखना है। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ बीजी, ठीक है, मैं सिंपली बीजी बैक लिख देता हूँ, आप कुछ भी लिख सकते हो, ऐसा कुछ नहीं, मैंने BG back simple as it is. And ये जो एक्स्ट्रा आ गया इसको हटाओ फिलहाल। ऑलराइट गाइस, तो नाउ अगेन आपके लिए ये एक चैलेंज है कि किस तरीके से आप ऑन डबल क्लिक के यूज करके इसको बैक टू नॉर्मल कर सकते हो। मतलब एक सेकेंड, ये बीजी बैक को अभी तक हमने डिफाइन नहीं किया तो इसलिए दिखाई दे रहा है, लेकिन अब उसको अगर मैं डबल क्लिक करूं तो वो कैसे बैक टू नॉर्मल कलर में आ जाए मुझे बताइए गाइस, आप खुद से एक बार ट्राई करो। ऑलराइट गाइस, आई होप आपने ट्राई किया होगा। तो मैं बताता हूँ देखो कैसे करना है। इस बीजी बैक को मैं करता हूँ कॉपी, जहां हमने इस तरीके से उसको डिफाइन किया ना, सिंपली, ठीक है ना, कॉन्स्ट इज जो बीजी बैक है, you know fat arrow function में यूज कर रहा हूँ, सिंपली इस तरीके से यहाँ पे चलता हूँ। एंड यहाँ पे गाइस आपको क्या करना पड़ेगा, एक सेमी कॉलम दे दीजिए, परफेक्ट। तो देखो कुछ नहीं करना है, बस एक सिंपल सा चीज मुझे करना है, डैट इज कि मुझे इसका जो सेट बीजी है, क्योंकि जब जब मैं गाइस सेट बीजी का डेटा का जो वैल्यूज को चेंज करूंगा वो ऑटोमेटिक बीजी पे रिफ्लेक्ट होता रहेगा। तो ठीक है, जहां मैं एक click, single click, on click पे चेंज कर रहा था, वापस इसी को करता हूँ कॉपी, डबल क्लिक पे भी मैं चेंज कर दूंगा एंड डबल क्लिक पे मैं उसको वापस वही पर्पल, आपको याद है ऊपर टॉप पे मैंने पर्पल डिफाइन कर रखा है, तो पर्पल पास आउट कर देता हूँ। दिस इज इट, इतना सिंपल है। नॉर्मल डबल क्लिक पे पर्पल सेट आउट कर दिया मैंने। एंड ये जो मेरा सेट नेम है, ठीक है, उस सेट नेम को मैं हटा के कॉपी करता हूँ, डबल क्लिक करने पे वापस उसकी वैल्यू चेंज कर दूंगा एंड इंस्टेड ऑफ आउच मैं लिख देता हूँ अयो, कुछ भी लिख सकते हो। एंड यहाँ पे गाइस आप चाहे तो, एंड गाइस यहाँ पे आप चाहे तो ये तो मुझे मालूम है एंग्री होना चाहिए, ठीक है, परफेक्ट। कंट्रोल एस सेव करता हूँ गाइस, अब आप देख सकते हो कि आपका परफेक्टली काम कर चुका है। अब ये single click perfect ouch and then double click boom guys, आपने देखा कितनी इजीली हमने इसको कर लिया। वापस one more time refresh, click and then double click, this is it. अब नाउ सेम यही चीज गाइस आप बहुत इजीली और तरीके से कर सकते थे। जैसे अगर मैं आपको रिएक्ट पे लेके चलता हूँ, आई मीन ब्राउजर पे, तो मैं लिख सकता हूँ जावास्क्रिप्ट, you know JavaScript events में अगर सिर्फ लिख दूँ इस तरीके से इवेंट्स, तो आप देखोगे गाइस इवेंट्स की कोई कमी नहीं, भरे पड़े इवेंट्स, तो जिसमें से we have a many types of events, you know. तो आप देख सकते हो कि ये मेरे on change, on click, on mouse over, on mouse out. तो मैं क्या करता हूँ, माउस ओवर एंड और भी है क्या कुछ, ठीक है, सिर्फ मैं लिखता हूँ the user moves the mouse over an HTML element, ठीक है, इसको मैं कॉपी करता हूँ and instead of on click मैं माउस, एक सेकेंड, तो मैं डायरेक्टली लिख देता हूँ guys, you know on mouse enter कर देता हूँ। चलो ठीक है, जैसे ही माउस को मैं एंटर करता हूँ एंड इंस्टेड ऑफ यहाँ पे ऑन माउस लीव, ठीक है, सिंपल है। अब देखो कितने भी एक बार अगर आपने डिफाइन कर लिया, फंक्शन कॉल किया एंड उसको डिफाइन कर दिया, तो अब वो आपके ऊपर है कि कौन से इवेंट पे आप उसको ट्रिगर करना चाहते हो। कंट्रोल एस सेव कर दिया मैंने, यहाँ पे मैं चलता हूँ तो देखो पहले मुझे क्लिक करना पड़ा था, आप नोटिस करो मैं क्लिक नहीं करूंगा, खाली माउस को ये देखो कर्सर इधर है, अंदर जाती बूम गायब। अब जैसे ही मैं बाहर आऊंगा वापस आइयो, देखो मतलब मैं खाली अब अंदर बाहर अंदर बाहर कर रहा हूँ एंड ये चेंज होता जा रहा है। तो गाइस ये होता है आपका इवेंट्स नाउ. अब आप इस पे और भी बहुत कुछ इसके साथ कर सकते हो। सो आई रियली होप गाइस आपको आज का वीडियो पसंद आएगा, जहां मैंने आपको बताया कि आप इवेंट्स के साथ कैसे खेल सकते हो। एंड मेन ये कि जब आप इवेंट्स का यूज करते हो तो उसको एक्चुअल में लिखना किस तरीके से है। एंड मैंने आपको बताया कि जब आप लिखोगे तो क्या ध्यान में रखना है, पैरेंथेसिस यूज नहीं करना है, एंड देन किस तरीके से आपको वो ऐड करना है with the help of use state React hooks के साथ। So this is it guys, आज इस वीडियो के लिए इतना ही। एंड बिलीव मी गाइस, ये वीडियो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट था, अपने सभी दोस्तों को शेयर कीजिएगा, हुक्स जो वीडियोस को जरूर देखिए। एंड अगर आपको आज का वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, अपने सभी दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा। एंड बताना चाहूंगा मैं डेली ऐसे ऑसम वीडियोस क्रिएट करता रहता हूँ। सो अभी तक अगर आपने मेरे चैनल थापा टेक्निकल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज गाइस सब्सक्राइब कर लीजिएगा।
राइट साइड में एक रेड कलर का बेल आइकन, एक घंटी दिखाई देगा, हिट कीजिए, क्लिक कीजिए ताकि आप डेली ऐसे ऑसम वीडियोस को मिस ना करें। एंड कुछ भी डाउट हो तो बेफिक्र होकर नीचे कमेंट कीजिए, मैं आपकी जरूर हेल्प करूंगा। So till then guys, thank you so much, take care.